Uh, so hello everyone, I welcome you all to U I S. So आज के टॉपिक्स हैं उनको डिस्कस करते हैं। देखो session की टाइमिंग आई I think आप सभी को पता है, it's like दस बजे तक आपका आ जाता है, नौ से साढ़े नौ से दस बजे के बीच में session अपलोड हो जाता है। और आज जो टॉपिक्स हैं वो एडिटोरियल और एक्सप्लेनर सीरीज़ के अंदर ही आई हैं और एक लैंडफिल से रिलेटेड इंपॉर्टेंट टॉपिक है। So you can see here जो टॉपिक्स आज हम लोग डिस्कस करेंगे। सो, एक एडिटोरियल फिर से वही वेस्ट एशिया के ऊपर है और फिर आपका ऑनलाइन हियरिंग के ऊपर है, एक टॉपिक ही आपका बन जाता है। फिर WhatsApp threatening to leave UK वो क्यों है, फिर why do landfills catch fire during summer, summer के टाइम लैंडफिल्स क्यों फायर कैच करते हैं। तो ये चार टॉपिक्स हैं आज के लिए जो एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। एक आईआर के पेज में न्यूज़ है लेकिन वो अभी न्यूज़ है, उस पर देखो एक दो दिन में एडिटोरियल आ जाएंगे, तो उसमें हेडलाइंस हमें नहीं करनी है। सो एडिटोरियल के अंदर एक तो लैंडफिल है, electricity, public hearing, online public safety bill UK का है ये, चाइना अप्रोच इन्वेस्ट एशिया, तो ये आईआर का है, ये टेक्नोलॉजिकल और पब्लिक गवर्नेंस से रिलेटेड टॉपिक है, ये भी पॉलिटी गवर्नेंस का टॉपिक है और ये एनवायरनमेंट का टॉपिक है। फिर आपका I will give you the mains question. तो you can see आज का जो uh, प्रश्न है, लाइक प्रीलिम्स का प्रश्न है, consider the following statement about the real time train information system RTIS project. Under the project, the Center of Railway Information System and Indian Space Research Organization have worked together to track trains in real time. RTIS give mid-section updates every second. The RTI uses RTIS uses information from uh, GSAT satellite that have Gagan payloads for tracking the payment of trains and send the information down to central location servers of Center for Railway Information uh, System, uh, CRIS, ठीक है। एंड इसमें आपको सही बताना है two only one three one two three two and three, ठीक है। कमेंट सेक्शन में आप बता दो। तो देखो ऐसे टॉपिक्स आपके सुबह मॉर्निंग में जो प्रीलिम्स बूस्टर सीरीज होता है वो है, और शाम को I have started seven P M को जो आपका प्रीलिम्स बूस्टर सीरीज पूरा हिंदी में स्टार्ट हो गया, कंप्लीट हिंदी, ठीक है। तो वो सेवन पी एम को है और कंप्लीट इंग्लिश में सेवन ए एम को है। तो ये मॉर्निंग और इवनिंग में अगर आप इंग्लिश माध्यम से हो तो आप मॉर्निंग वाला देख लो, अगर आप हिंदी माध्यम से हैं तो बहुत सारे स्टूडेंट्स का मैसेज आता है, तो भले सौ दो सौ जितने भी बच्चे हों लेकिन मैटर करते हैं। तो यहाँ पे सेवन पी एम को आप आ, का कंप्लीट हिंदी में है, तो जो हिंदी भाषा से बच्चे हैं जो कम्प्लीटली हिंदी में देखना चाहते हैं आप लोग जरूर से उस session को शेयर कर, कल का अपलोड है, आज भी आपका अपने आप आ जाएगा, ठीक है। मेंस का प्रश्न देखो, governance of technology based digital product has many challenges, explain करना। प्रौद्योगिकी आधारित डिजिटल उत्पादों के शासन गवर्नेंस में बहुत सारी चुनौतियां स्पष्ट करना है। Saurabh Pandey Unacademy telegram channel पे आपको अपना आंसर सेंड करना है। So let's start with the first topic. GS paper three के अंदर हम इसको इंक्लूड कर सकते हैं and this can be included under environment section. Environment section तो लैंडफिल्स अगर आपने देखा होगा, दिल्ली के पास जो गाजियाबाद का इलाका है वहाँ पे बड़ा दिक्कत वाली बात होती है, बहुत बड़े बड़े हीप्स होते हैं लैंडफिल्स के, अ, मतलब एक एरिया होता है जहाँ पे पूरा ये कचरा जो है वो रखा जाता है और उससे फिर डिजीज़ और ये सब तो है ही, स्प्रेड होते हैं, कई बार आग उसमें लग जाती है और समर में जो आग लगने के चांसेस हैं वो ज़्यादा होते हैं। अब इसी पर इन्होंने चर्चा की है। तो देखो फ्यूचर के अंदर जो म्यूनिसपैलिटीज़ हैं, म्यूनिसपैलिटीज़ या जो लोकल बॉडीज़ हैं उनके सामने बहुत सारे चैलेंजेस आएंगे और उनमें से एक बड़ा जो चैलेंज आपके लिए फेस होता है वो वेस्ट मैनेजमेंट का भी चैलेंज है। Global warming, flooding, urban flooding और कई प्रकार के ऐसे चैलेंजेस हैं जो आपके क्राइम हैं, बहुत सारे ऐसे डिफरेंट डिफरेंट चैलेंजेस जो है फ्यूचर के अंदर लोकल बॉडीज़ को फेस करना पड़ेगा। म्यूनिसपैलिटी वेस्ट मैनेजमेंट भी एक बड़ा रोल है। तो इंडिया की जो म्यूनिसपैलिटी है लगभग 95% वेस्ट जनरेटेड सिटीज़ में उसको कलेक्ट करता है और जो वेस्ट प्रोसेसिंग की एफिशिएंसी है वो 30 से 40% एट बेस्ट है। म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट कंसिस्ट करता है 60% बायोडिग्रेडेबल मटेरियल, 25% नॉन बायोडिग्रेडेबल मटेरियल एंड 15% इनर्ट मटेरियल लाइक सिल्ट और स्टोन आपका रहता है। तो इसमें म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट जो है उसमें 60% बायोडिग्रेडेबल होता है, 25% नॉन बायोडिग्रेडेबल होता है, 15% इनर्ट मटेरियल होता है, सिल्ट स्टोन मतलब बायोडिग्रेडेबल मतलब जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं उससे वो पूरे तरीके से उसको डिकम्पोज कर सकते हैं, नॉन बायोडिग्रेडेबल उसका अपोजिट वो डिकम्पोज नहीं हो सकते हैं, और स्टोन और सिल्ट जैसी चीज़ें आपकी होती हैं। तो यहाँ पे आपको देखना है कि 95% जो वेस्ट जनरेटेड जो सिटीज़ की अगर हम बात करें उसमें से जो वेस्ट की प्रोसेसिंग है वो मात्र 30 से 40% एट बेस्ट, जो कि बहुत कम है। तो ह्यूज अमाउंट ऑफ वेस्ट तो आपका बच जाता है, आप उसको प्रोसेस नहीं कर पाते हो, आपको यूज़ नहीं कर पाते हो। अब यूज़ नहीं करोगे तो कहाँ लेकर जाओगे, तो उसको कहाँ लैंडफिल्स, लैंडफिल्स मतलब ऐसा खाली इलाका है वहीं पे रख देते, जैसे गाजियाबाद अगर आपने कभी देखा हो दिल्ली के पास में पूरा वो पहाड़ है, उसको तो पहाड़ डिक्लेयर कर देना चाहिए, मतलब पूरा का पूरा माउंटेन देखो उसमें तो ये आप मानो। तो म्यूनिसपैलिटीज़ को अगर देखा जाए तो उन्हें क्या करना चाहिए, वेट और ड्राई वेस्ट सेपरेट रखना चाहिए। वेट, वेट और ड्राई, क्योंकि देखो जो वेट वेस्ट होता है वो बहुत ईजी से 2-4-5 दिन में डिकम्पोज कर जाता है, और जो ड्राई है उसमें भी कई प्रकार के वेस्ट मटेरियल है, उसको प्रोसेसिंग आप करके यूज़ कर सकते हो, मतलब जो प्रोसेस करोगे उसको डिफरेंट पर्पस के लिए रिसाइकिल करके आप यूज़ कर सकते हो। लेकिन जो रह जाता अनप्रोसेस्ड वेस्ट होगा वो उसे फिर आप लैंडफिल में जैसे इस तरीके से आपने डाल दिया। अब इसमें पन्नियाँ भी हैं, इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। तो धीरे धीरे जब समर का टाइम आता है, समर की अगर बात करें तो इसमें बहुत सारे ऐसे मटेरियल होते हैं जिसमें आग लग सकती है। जैसे लो क्वालिटी प्लास्टिक की अगर हम बात करें, जैसे प्लास्टिक ऐसे लटक रही है ना, तो लो क्वालिटी प्लास्टिक है। अब इसमें क्या है कि कैलोरिक वैल्यू 2500 से 3000 किलो कैलोरी पर केजी है, जैसे क्लॉथ्स और प्लास्टिक्स और इन सब की। तो बहुत पॉसिबिलिटी होती है कि जब गर्मी का जो समय होता है टेम्परेचर आज के समय में आप देखो 40 डिग्री, 45 डिग्री, कई जगह 50 डिग्री पहुंच जाता है। तो यहाँ जो ये हीप होते हैं, जो लैंडफिल्स होते हैं, वहाँ टेम्परेचर 70, 80, 100, 100 डिग्री तक पहुँच सकता है। अब आप इमेजिन करो 70 डिग्री और 80 डिग्री इतना टेम्परेचर आपका हो रहा है, 70 डिग्री 80 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर अगर आपका हो रहा है तो ये बहुत बड़ा, मतलब 70 डिग्री 80, तो इसमें आग लग सकती है। ऑलरेडी आपके पास लो क्वालिटी प्लास्टिक प्रेजेंट है, फ्लेमेबल मटेरियल्स वो प्रेजेंट है, तो you have a low quality, low quality plastics, ठीक है, you have a low quality plastics and flammable materials, ये ऑलरेडी है फ्लेमेबल मटेरियल्स, फ्लेमेबल मटेरियल्स पे, ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे ये different different materials low quality plastic की प्रेजेंस होने से उसमें आसानी से आग लग सकती है, और higher temperature plus flammable material, ये एक ऐसी सिचुएशन है आग आपकी आसानी से लग सकती है। अब आप ये सोचो इतने बड़े हीप में आग लगी, कितनी गैसेस रिलीज होंगी, toxic gases, green house gases, आसपास के लोग कितने डेंजर में आ सकते हैं। अगर हवा बहुत तेज़ी से चली तो फिर वो आग और फैल सकती है, तो ये बहुत बड़ा आपका डेंजर बन सकता है। तो सोल्यूशन क्या है? सोल्यूशन एक ये बताया गया कि देखो आपका ये जो हीप है इसके ऊपर मिट्टी डाल दो। अभी मिट्टी डाल दो तो फिर वो लैंडफिल, आपके पास इतनी ज़मीनें तो है नहीं, इतनी जगहें तो है नहीं, आपने लैंडफिल कर रखा है, फिर उसके बाद उसके ऊपर मिट्टी डाल दो कि भाई जो है टेम्परेचर इतना तेज़ी से इंक्रीज ना करो और मिट्टी होने से ऐसे आग भी नहीं लगेगी। लेकिन पॉइंट ये है कि आपके पास इतनी ज़मीनें नहीं है, तो आप ऐसा फिर, क्योंकि एक बार मिट्टी बहुत सारा डाल दिया तो then you can not use it, आप यूज़ ही नहीं कर सकते हो, तो ये एक सिचुएशन नहीं बनती है। और फिर ये भी है कि अगर आपने उसको पूरा ये है, इसको आपने पूरा क्लोज कर दिया, अब क्लोज करने के बाद इसको यूज़ करना है, मतलब अगर आपने इसको पूरे तरीके से क्लोज कर दिया, suppose you have closed it, अब क्लोज करने के बाद आप ये भी समझने का प्रयास करो कि जब आप इसको क्लोज भी कर रहे हो तो क्लोज करने के बाद आपको इसको कुछ सर्टेन स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स होते हैं, क्योंकि इसमें सर्टेन स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स होते हैं तो उस प्रोसीजर को भी आपको फॉलो करना है। अगर आपने उस प्रोसीजर को जो है फॉलो सही से नहीं किया, then there is a possibility कि फिर कई प्रकार के चैलेंजेस दोबारा से फेस किए जा सके। दूसरा सॉल्यूशन दिया गया बायो रिमीडिएशन का। देखो ये एक टर्म होता है, इसका मतलब क्या होता है, what do you mean by bio remediation? इसका मतलब क्या होता है कि आप किसी बायोलॉजिकल सिस्टम का इस्तेमाल करते हो जो भी आपका वेस्ट मटेरियल या पॉल्यूटेंट्स है उसको रिमूव करने के लिए। क्या मतलब हुआ इसका? पॉल्यूटेंट्स को रिमूव, जैसे मान लो ये एरिया है, अब नीचे ज़मीन में कई, कई सारे पॉल्यूटेंट्स हैं, तो आपने क्या किया, आपने कुछ ऐसे प्लांट्स लगा दिए, प्लांट्स लगा दिए जिनकी जड़ें इस टॉक्सिक मटेरियल को ज़मीन से निकाल लेंगी, मतलब वो उसे फूड के रूप में इस्तेमाल करेंगी या न्यूट्रिएंट के रूप में इस्तेमाल करेंगे, और वो जो प्लांट है वो उस टॉक्सिक मटेरियल को एब्जॉर्ब कर लेगा ज़मीन से। तो इसे हम फाइटो रिमीडिएशन शब्द इस्तेमाल करते हैं, फाइटो रिमीडिएशन। ऐसे बहुत सारे लिविंग सिस्टम आपके होते हैं जिनके माध्यम से आप पॉल्यूटेंट्स को रिमूव कर सकते हो। इस टेक्निक को हम बायो रिमीडिएशन भी कहते हैं। तो ऐसी जगह पे जहाँ पे मान लो बहुत वेस्ट मटेरियल और इस टाइप की चीज़ें ज़मीन में प्रेजेंट है, तो कई प्रकार के ऐसे टेक्नोलॉजीज आपकी होती हैं जिनके माध्यम से इन वेस्ट को सेग्रीगेट किया जा सकता है। और फिर आपको जो ऐसे फ्लेमेबल रिफ्यूज्ड डिराइव्ड फ्यूल्स हैं जैसे प्लास्टिक रैग्स, क्लॉथ्स एक्सेट्रा, इनको आपको सेपरेट करना चाहिए। वैसे सिस्टम तो ऐसा होना चाहिए कि जैसे इंदौर के अंदर या मध्य प्रदेश के अंदर एक सिस्टम है कि ड्राई सूखा कचरा गीला कचरा आपको अलग रखना, अगर नहीं रखते तो लेके ही नहीं जाते हैं। और वहाँ के लोग भी बहुत मानते हैं, मतलब आप देखो ना, इसलिए स्वच्छ भारत अभियान में टॉप में इंदौर आपके रैंकिंग रहती है। मध्य प्रदेश में सफाई का बहुत ध्यान भी रखा जाता है। तो यहाँ पे इसी तरीके से कि आ, लोगों को अवेयरनेस तो जनरेट करना ही चाहिए, बट जब आप कचरा लेकर भी जाते हैं तो म्यूनिसिपैलिटीज़ को भी देखना है कि दोनों को सेपरेट किया जाए। और जो भी ऐसे चीज़ें हैं जैसे मान लो प्लास्टिक रैक्स, क्लॉथ्स, इनको सीमेंट की जो फैक्ट्रीज हैं उनको दिया जा सकता है, वो इसका इस्तेमाल कर लेंगे, कई प्रकार के कार्यों में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। और जो बायोडिग्रेडेबल है उसको सॉइल के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, मेन्योर और ये सब के लिए प्रयास किया, तो वो एक रिसोर्स, वेस्ट से आप वेल्थ जनरेट कर रहे हो, जो वेस्ट मटेरियल है उस वेस्ट मटेरियल से आप वेल्थ जनरेट कर रहे हो। इस अप्रोच पर जो है हमें काम करना चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं, जीएस पेपर टू का टॉपिक है, इसमें आईआर और साइंस दोनों लिंक करके हम इसको इंक्लूड कर सकते हैं। Why is WhatsApp threatening to leave UK, ठीक है, यूके को क्यों थ्रेटन कर रहा है, ये टॉपिक आपका जीएस पेपर टू के अंदर इंटरनेशनल रिलेशन और साइंस के अंदर हम इसको इंक्लूड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपका पॉइंट क्या है, जो पॉइंट ऑफ डिस्कशन है कि व्हाट्सएप क्यों कह रहा है, व्हाट्सएप क्यों कह रहा है कि वो जो है यूके को छोड़ देगा, यूके को छोड़ देगा। तो यहाँ पे देखो एक टर्म देखो, यहाँ पे टर्म है end to end encryption. WhatsApp में अगर आप देखोगे ना तो ये कभी भी आप अपने चैट में देखो तो यहाँ पे लिखा होता है end to end encryption, end to end encryption. क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि इधर से रामू ने अपने मैसेज को भेजा और श्यामू के पास वो मैसेज गया, तो जो मैसेज रामू भेजेगा, मान लो रामू ने भेजा मुझे रसगुल्ला खाना है, तो रामू ने भेजा मुझे रसगुल्ला खाना है श्यामू के पास और तुम रसगुल्ला ले आना, तो आप ये मानो कि जो रामू से ये मैसेज श्यामू तक जाएगा तो इस चीज़ को रामू पढ़ पाएगा और श्यामू पढ़ पाएगा, बीच में उस रसगुल्ले को कोई कोई नहीं खा सकता, मतलब खाने का मतलब मैसेज कोई रीड नहीं कर सकता। तो ये जो रामू है, रामू ने जैसे ही मैसेज भेजा, रामू उसको रसगुल्ला खाना उसे रसगुल्ला ले आओ ऐसा कुछ लिखा है, तो वो X Y Z A B C कुछ ऐसा कोडिंग में कन्वर्ट हो जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा तो बीच में कोई थर्ड पार्टी उस मैसेज को एक्सेस नहीं कर सकती है। फिर ये जब इसके पास पहुंचेगा तो ये डिकोड हो जाएगा, डिकोड हो जाएगा, तो इसको कहा जाता है end to end encryption, it is called as end to end encryption. अब ये जो एंड टू एंड एनक्रिप्शन मतलब ये और ये ही मैसेज को रीड कर सकते हैं, थर्ड पार्टी रीड नहीं कर सकती है। अब इसमें मान लो आप नॉर्मल इस टाइप के मैसेज देख रहे हो तब तो ठीक है, लेकिन इसका जो कम्युनिकेशन है, इस प्रकार के कम्युनिकेशन, इस प्रकार के रिस्ट्रिक्शन की को कम्युनिकेशन के रूप में इस्तेमाल किया जाता है टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस के द्वारा। जो टेररिस्ट है कि उनको पता है बीच में कोई पढ़ नहीं पाएगा तो मैसेज कर रहे हैं, कॉल कर रहे हैं, आप व्हाट्सअप से कॉल कर लो, विदेश में बैठा कोई बैठा है आदमी है, उससे आप बात कर सकते हो। तो ये क्या है कि एक चैलेंज भी बन जाता है, डिजिटल इकोसिस्टम का गलत इस्तेमाल भी बहुत अधिक हो रहा है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए ऑनलाइन सेफ्टी बिल यूके ने प्रपोज किया और ये क्या है, it can outlaw this end to end encryption. जो एंड टू एंड एनक्रिप्शन इसको आउटलॉ कर सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया कि एंड टू एंड एनक्रिप्शन का मतलब क्या होता है, what do you mean by end to end encryption. तो यहाँ पे जो मैसेज भेजा जाएगा वो एनक्रिप्ट होगा, मतलब वो कोड कन्वर्ट, कोड में कन्वर्ट हो जाएगा। जैसे देख रहे हो ना साइड साइड में ऐसे कोड में बन जाएगा, और फिर फर्दर यूजर जिसको मैसेज भेज रहे हो उसमें ही उसी के पास जाके वो कोड से डीकोड होगा या डीक्रिप्ट आपका होगा। तो यहाँ पे इट्स वेरी वेरी डिफिकल्ट कि आ, कोई दूसरा जाके उस मैसेज को रीड कर सके या उस मैसेज को एक्सेस कर सके। इसी पर इसे हम एंड टू एंड एनक्रिप्शन कहते हैं। अब एंड टू एंड एनक्रिप्शन क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि जैसे व्हाट्सएप जैसी कंपनी का मानना है कि हम प्राइवेसी को जो है फॉलो करते हैं, हम प्राइवेसी को रेस्पेक्ट करते हैं, because we respect the privacy, इसलिए हम एंड टू एंड रिस्क्रिप्शन को भी एनक्रिप्शन को भी रखेंगे। अगर एक बार ये मैसेज चला जाएगा कि यार इनका मैसेज कोई भी रीड कर सकता है, कुछ भी ऐसी स्थिति आ सकती है, तो फिर कंपनी का नुकसान होगा, लोग फिर नहीं व्हाट्सअप यूज़ करेंगे, व्हाट्सअप की जगह कुछ और यूज़ करना शुरू कर देंगे। सो ऑनलाइन सेफ्टी बिल कहता क्या है? अभी ये क्या कहता है कि यहाँ पे duty of care, placing certain duty of care obligation online platform, कुछ ऑब्लिगेशंस जो है व्हाट्सएप के ऊपर आपकी रखी गई हैं। अब इसमें खासतौर से एक क्लॉज है दैट इज 110 ऑफ ओएसबी, ठीक है, ये जो ऑनलाइन सेफ्टी बिल है उसका एक क्लॉज है 110 जो आपका क्लॉज है, आप जैसे प्रोविजन मान लो 110वां जो प्रोविजन है इस बिल का, वो ब्रिटिश की telecommunication regulator office of communication को ये पावर प्रोवाइड कर सकता है कि वो नोटिस प्रोवाइड कर सकता है जो भी आपके to most kinds of internet service provider, जिसमें मैसेजिंग ऐप्स, सर्च इंजन्स ऐसे हो सकते हैं। किस पर्पस के लिए कि जो भी कंटेंट है, जो भी कंटेंट है उस कंटेंट को मान लो टेररिस्ट से रिलेटेड है या चाइल्ड सेक्स एक्सप्लॉयटेशन से रिलेटेड है, उस कंटेंट को तुरंत हटाया जाए एंड ये जो कंटेंट है इसको तुरंत हटाया जाए और इस चीज़ को कम्युनिकेट किया जाए कि देखो हमने इस कंटेंट को फिर हटा दिया। इसका पर्पस क्या है कि ऐसे कंटेंट को तुरंत सर्कुलेट ना किया जाए, ठीक है। तो यहाँ पे to prevent such content from being communicated in the first place, तो ऐसा जो कंटेंट है उस कंटेंट को तुरंत जो है रिमूव करना and that has to be communicated publicly also, and at the same point of time जो भी ये कंटेंट है इस कंटेंट को पर्पज यही है कि आगे सर्कुलेट आपका ना हो पाए। तो यहाँ पे खासतौर से कहा जा रहा है कि ओएसबी मैंडेट तो नहीं कहता, ये साफ साफ ये तो नहीं कहता है कि आप एंड टू एंड एनक्रिप्शन खत्म करो, बट क्योंकि अगर ये चीज आपने कह दी कि देखो ये चीज़ ऐसे कर लो कि आप पिज़्ज़ा सपोज करो कि कहा कि पिज़्ज़ा में मुझे प्याज पसंद नहीं है, तो अब जो आपने मिक्स वेज वाला पिज़्ज़ा लिया है, अब उसमें प्याज पसंद नहीं है, तो अब सामने सामने प्याज तो दिखेगी नहीं, ढूंढना पड़ेगा, अरे ये प्याज है, ये प्याज है, ये प्याज है। इसी तरीके से अब जब वो ये कह रहे हैं कि आपको टेररिज्म रिलेटेड कंटेंट है, ये चाइल्ड के सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन से रिलेटेड कंटेंट है, उसको आपको रिमूव करना है, इसका मतलब सारे कंटेंट को आपको फिल्टर करना है। अगर आपने सारे कंटेंट को फिल्टर किया तो मतलब थर्ड पार्टी सारे कंटेंट को देख रही है। अगर वो सारे कंटेंट को देख रही है, एक्सेस कर रही है, तो अपने आप ही एंड टू एंड एनक्रिप्शन वाला क्लॉज खत्म हो गया, क्योंकि आपने एंड टू एंड एनक्रिप्शन में क्या बोला कि ए से मैंने सी में भेजा, ए और सी ही उस कंटेंट को देख सकते हैं। तो इस वजह से दे आर स्टेटिंग कि हाँ, भले हमें ये डायरेक्टली बोला नहीं गया कि आप एंड टू एंड एनक्रिप्शन खत्म करो, but end to end encryption जो है वो खत्म ही हो रहा है। ये चीज आपकी हाईलाइट की गई है। What if the platforms don't comply, अगर नहीं कंप्लाई करेंगे तो क्या होगा? तो वो क्या होगा, सरकार है वो, तो आपको पैसे देने पड़ेंगे। तो पेनल्टी लगभग आप देखो यूरो क्या है ये अठारह मिलियन का है, और दस जो है लगभग आप मानो टेन परसेंट जो प्लेटफॉर्म ग्लोबल रेवेन्यू है वो उतना कॉस्ट कर सकता है। तो आप खुद इमेजिन करो, जो बहुत <laughs> बहुत बड़ा नंबर है कि अगर आपने, क्योंकि देखो इसमें इनको पूरा सिस्टम प्लेस करना पड़ेगा, तुरंत सिस्टम प्लेस करेगा। और ये चीज़ देखो ये स्टार्ट हो गया है, क्योंकि ये जो चाहे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हों और इस टाइप्स के मैसेजिंग ऐप्स हों, इनका बहुत गलत इस्तेमाल होने लग गया है। आ, सही इस्तेमाल है तो देखो अगर साठ लोग सही इस्तेमाल कर रहे हैं और एक आदमी भी उसका गलत इस्तेमाल कर रहा है जिसके किसी के राइट्स कॉम्प्रोमाइज़ हो रहा है, तो उस फिर एक को भी रूल्स रेगुलेशन लॉ के माध्यम से हमको रोकना पड़ेगा। यही यही ज़रूरत भी होती है। तो यहाँ पे अभी जो बिल है वो फिर अभी एग्जामिन भी किया जाएगा, उनकी हाउस ऑफ लाइक पास किया गया हाउस ऑफ कॉमन के द्वारा, हाउस ऑफ लॉर्ड्स जो कमेटी उसको एग्जामिन करेगी, फिर क्या होता है आगे पता चलेगा। इंडिया के पास क्या ऐसा ही लॉ है? तो इंडिया का देखो information technology intermediary guidelines and digital media ethics code rule है ट्वेंटी ट्वेंटी वन का, और इंडियन गवर्नमेंट ने मैंडेटरी करा है मैसेजिंग प्लेटफॉर्म्स को कि अगर उनके पास फाइव मिलियन यूजर से ज़्यादा है भारत के अंदर, तो उन्हें जैसे किसी ने मैसेज भेजा, अब उसका फर्स्ट ओरिजिनेटर, खासतौर से फेक न्यूज़ प्रोपेगेंडा स्प्रेड करना, कम्युनल हेट्रेड, वायलेंस, इस तरीके की चीज़ें आना, तो उसको रोकने के लिए ये एक क्लॉज आपका इंट्रोड्यूस किया गया। और इस क्लॉज के अंदर फोकस क्या है, फोकस क्या किया गया है कि आइडेंटिफाई करना पहले ओरिजिनेटर को, कि सबसे पहले इस मैसेज को भेजा गया, क्योंकि देखो फॉरवर्ड करने वाले तो लाखों लोग हो जाते हैं, पहला किसने भेजा, तो यहाँ पे उसको पता लगाना कि पहला इस पर्सन ने जो है भेजा है। तो ये क्लॉज हमारे देश के अंदर भी एग्जिस्ट आपका करता है, बट ये सेम नहीं है एनक्रिप्शन से रिलेटेड, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ उसको ट्रेस करना यूजर को, आपको मैसेज उसको रीड करते हुए नहीं, आपको बस देखना वो ट्रेल क्या है, और उस बेसिस से इजली कई एल्गोरिदम उसके माध्यम से पता चल जाएगा। ऐसे ही मैसेज को जो बहुत बार मल्टीपल टाइम्स फॉरवर्ड किया गया है।
ये चीज़ आपको ध्यान में रखना। अब इसमें एक केस भी दिया गया कि जैसे इसमें बताया गया कि देखो आ, कुछ ऐसा ही यूएस के अंदर हुआ था तो लॉ लेकर आए गए। अब उसमें क्या हुआ कि आ, जो फादर हैं, फादर अपने चाइल्ड के चाइल्ड का वीडियो बना रहे थे और पेंडेमिक का समय था, वीडियो जो है मतलब कुछ इशू था तो वीडियो बनाया। अब उस वीडियो को बना के व्हाट्सअप कर दिया। अब व्हाट्सअप ने उस चीज़ को डिटेक्ट कर लिया कि ये चाइल्ड सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन का वीडियो है और उसको पास की पुलिस को अपने आप को मैसेज चला गया। अब वो असल में क्या था, वो वीडियो बना के, क्योंकि पेंडेमिक का समय था, वो वीडियो बना के भेजा जा रहा था डॉक्टर को। वो ऐसी ऐसी स्थिति आ जाए तो वो एल्गोरिदम भी डेवलप करना पड़ेगा कि कैसे चीज़ें इंप्रूव की जा सकती है। नेक्स्ट देखते हैं, आ, ये आपका लगातार हम दो तीन दिन से डिस्कस कर रहे हैं और आज फिर इस पर है। अब इसमें देखो चाइना का नया अप्रोच हाईलाइट किया गया है, तो इस पर हम चर्चा करेंगे। आईआर का बहुत बढ़िया टॉपिक जो है वो आपका बन सकता है। इससे पहले मैं आपको इन्फॉर्म कर देता हूँ, सुबह सात बजे आपकी प्रीलिम्स बूस्टर सीरीज है। आज मैंने आपको सुबह पाँच बजे एक गुरु ज्ञान सीरीज में सेल्फ डाउट क्या है, इसमें गीता में क्या लिखा है, ये पूरा एक्सप्लेन किया हुआ है, तो आप लोग उसको ज़रूर से समय मिले तो सुनो। कुछ पॉजिटिव थिंकिंग, पॉजिटिव विचार जो है वो आपको मोटिवेशन भी प्रोवाइड करेंगे। तो एक तो सुबह उठने की हैबिट डालना चाहिए, ठीक है। अब तो देखो समय जो है ना, दो महीने में आपको अपने बायोलॉजिकल क्लॉक को भी अच्छा करना चाहिए, एक प्रयास आपको जरूर से करना चाहिए कि मेरा बायोलॉजिकल क्लॉक। तो अगर आप सुबह मॉर्निंग फाइव ए एम को उठने का हैबिट डालो, गुरु ज्ञान सीरीज कल भी एक वीडियो में डालूंगा आपके लिए, तो वो मोटिवेशनल टॉक है। मोटिवेशनल टॉक का मतलब हो गया वो, वो चीज़ें जो आपके लिए ओवरकम, सेल्फ डाउट एक बहुत बड़ी चीज़ है, तो उसमें मैंने एक वीडियो डाला है आज इसी चैनल के अंदर। इस सुबह सात बजे प्रिंट बूस्टर आ गई, फिर आपका हिंदू का हो गया, बीच बीच में अपना रिवाइज करते रहो। शाम को सात बजे कंप्लीट हिंदी में प्रीलिम्स बूस्टर सीरीज है, ठीक है। तो जितने भी बच्चे हैं हिंदी माध्यम से, आप उसको ज़रूर से देखें, शेयर ज़रूर से करें, ठीक है। एक हैबिट, शाम को सात बजे वो वीडियो है, सुबह सात बजे इंग्लिश में प्रीलिम्स बूस्टर है और शाम को सात बजे हिंदी में प्रीलिम्स बूस्टर है, ये आपको ध्यान में रखना है। तो वीडियोज़ आप गो थ्रू हो सकते हैं। और बीच बीच में अभी देखो एक साइंस टेक डेली और इस टाइप की चीज़ें भी आएंगी, आ, कई सारी चीज़ें, और एक और भी अभी कुछ दिन में एक वीडियो कुछ स्टार्ट होंगे। समय मिले, सब पर्पस सिर्फ इतना है कि आपको जो कंटेंट चाहिए वो आपको मिलता रहे, अच्छा कंटेंट प्रिपरेशन के लिए मिले वो आपको इंश्योर करना है, ठीक है। तो लेट्स डिस्कस. हाँ, यूएस चैनल को आप लोग जरूर से सब्सक्राइब करें, अपनी अटेंडेंस जरूर से दें, कब सेशन आप अटेंड करते हैं, कहाँ से हैं, ये जरूर से बताएं। जहाँ हो सके उस सेशन को भी जरूर से शेयर करें, ये आपकी बड़ी जिम्मेदारी जो है वो बनती है। So let's start with this topic. देखो पहला पॉइंट हमें क्या समझना है कि जो ईरान है और सऊदी अरेबिया है, दोनों आप मानो कि एक प्रकार से कट्टर दुश्मन के रूप में है। ये क्या है, ये शिया का रिप्रेजेंटेटिव है और ये सुन्नी का रिप्रेजेंटेटिव, मुस्लिम सेक्ट्स हैं दोनों।
सेक्ट्स हैं दोनों, ठीक है, ये सुन्नी को रिप्रेजेंट करते हैं, ये शिया को रिप्रेजेंट करते हैं। तो जितने भी शिया डोमिनेटेड देश हैं वो ईरान के साथ हैं, सुन्नी डोमिनेटेड देश हैं सऊदी अरेबिया के साथ। पूरे वेस्ट एशिया के अंदर जितनी भी लड़ाई का कारण है उसमें यही डिवीजन रोल प्ले करता है, शिया और सुन्नी। अब देखो क्या होता है, जब इंसान के पास पैसा होता है तो वो फिर रीजन, उनको पैसा कैसे कमाना है उस पर तो उनका दिमाग जाता नहीं है। उनको पता है मेरे पास वेल है, वेल है मतलब ऑयल का वेल है, तेल का कुआं है, वेल्थ चाहिए, वेल डिग किया, वेल्थ आ गया। तो इतना दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है नहीं। तो आप क्या करोगे फिर इन बातों में लगे रहोगे कि मेरे थिंकिंग क्या है, तुम्हारे विचार क्या है, इस टाइप से, क्योंकि आपको स्किल और इन सब एरियाज में कम काम करना पड़ रहा है। वहाँ पे काम करने वाले भी लोग भारत जैसे और बांग्लादेश और इन एरिया से पहुँच जाते हैं काम करने, जो ऑयल रिफाइनरी और इन सब में। अब क्या है कि सिचुएशन बदल रही है, इनको पता है अब ऑयल जो ऑयल या वेल से जो वेल्थ बना लेते थे, अब वो ऐसी स्थिति बनने वाली है नहीं। अब इन्हें क्या करना पड़ेगा, इन्हें एक ऐसा एनवायरनमेंट वेस्ट एशिया में करना पड़ेगा कि दूसरे देश आए, इन्वेस्ट करें, साथ में इस रीजन का विकास करने के लिए जो ह्यूमन रिसोर्स की ज़रूरत है वो आए, वो रुके वहाँ। ये एक पॉजिटिव जो एक मैसेजिंग है वो करना पड़ेगा इसके लिए, चाहे वो अपने समाज में रिफॉर्म्स कर रहे हैं, कंफ्लिक्ट की सिचुएशन है उसको दूर करना, ये ज़रूरी है। दूसरा ये भी इनको पता है कि यूएस का जो आपका एक यूएस का जो प्रेजेंस इस रीजन में वो रिड्यूस होगा, यूएस का प्रेजेंस क्यों, वो उसका फोकस एक तरफ यूक्रेन की तरफ है और दूसरी तरफ आपका इंडो पैसिफिक का इलाका, इंडियन ओशन और पैसिफिक ओशन रीजन में है। इधर चाइना को रोकना है, यूक्रेन में रशिया को रोकना है, दोनों एरिया में फोकस है। तो यूएस को देखो एनर्जी की जरूरत है नहीं, एनर्जी मतलब कि उसे ऑयल गैस की जरूरत अब इतनी है नहीं, उसको पता है रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ दुनिया जा रही है तो हमको इनका क्या ही करना है। और साथ में जो है खुद उसके पास भंडार शेल गैस और इसका मिल गया है तो उसको जरूरत पड़ नहीं रही है। तो इसलिए स्ट्रेटेजिकली वेस्ट एशिया यूएस के लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं, तो वो इसराइल के माध्यम से कंट्रोल करने का प्रयास कर रहा है। जैसे इसराइल को बोल दिया चलो आप अब्राहम अकॉर्ड साइन कर लो, अब्राहम अकॉर्ड में जो जैसे यूएई और ये सब है तो आप अच्छे रिश्ते बनाओ इनके साथ और फिर आप ही रिश्ते बढ़िया बन जाएंगे तो आप इनको कंट्रोल करो। तो ये जो वैक्यूम क्रिएट किया गया है यूएस के जाने से, इसने चाइना को अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की। चाइना को यह कि देखो मेरी जो एक एनर्जी नीड है वो यहाँ से पूरी होती है, ईरान के साथ उसका बढ़िया ट्रेडिंग पार्टनर है, सऊदी अरेबिया के साथ उस काफ़ी ऑयल वो लेता है, तो इस रीजन में कंफ्लिक्ट होगा तो मेरी एनर्जी सिक्योरिटी अफेक्ट होगी। और साथ में क्योंकि यहाँ से क्योंकि यहाँ से यूएस गया है तो अब मेरे पास मौका है कि मैं इस जगह पे अपना प्रेजेंस को बढ़ा लूँ, मैं इस जगह पे अपने प्रेजेंस को बढ़ा के और इनके बीच में जो है सुलह करा के पॉलिटिकल जो कन्फ्लिक्ट की सिचुएशन उसको दूर करके, जो भी विचार है उसको दूर करके एक कोऑपरेशन की स्थिति लाके इस रीजन में अपने प्रेजेंस को मैं इंक्रीज करूँ और जो वैक्यूम क्रिएट हुआ है या जगह छोड़ी गई है यूएस के द्वारा उसको मैं फिल कर लूँ। तो यहाँ पे क्वासी मीडिएशन जो डिप्लोमेसी है वो आपकी फॉलो की गई है, जिसमें एक मध्यस्थता का कार्य जो है वो किया जा रहा है चाइना के द्वारा खास तौर से, और दोनों एक दूसरे कंसर्न को ध्यान में रखते हुए जो है वो फोकस आपका कर रहे हैं। तो कई राइवलरीज को जो राइवलरी है दोनों के बीच एग्जिस्ट करती है उसको रिकॉग्नाइज भी किया गया है और डिफरेंसेस को डिप्लोमेसी के माध्यम से, जो भी डिफरेंसेस उसको कूटनीति के माध्यम से कैसे दूर किया जाए और कैसे जो अभी एग्रीमेंट साइन किया गया सऊदी अरेबिया ईरान के तहत। और इस एग्रीमेंट में देखो एक चीज़ तो क्या कहा गया, ईरान ने कहा कि देखो आपके यहाँ पे जो ऑयल रिफाइनरीज हैं वहाँ पे हाउतीज़ का जो हमला होता है, हाउतीज़ भी शियाज हैं, यमन में प्रेजेंट हैं, तो वो हमला हम नहीं होने देंगे, ये चीज़ कहा। सऊदी अरेबिया ने कहा कि ठीक है चलो कोई बात नहीं, आप वो एक न्यूज़ चैनल आपको बहुत परेशान करता है तो वो हम उसको भी ध्यान रखेंगे। इस टाइप की बातें जो हैं दोनों में कंप्रोमाइज़ हुई। दूसरा ये भी हाईलाइट जो है वो भी हाईलाइट किया गया है कि हम दोनों एक दूसरे के देश में एक जो डिप्लोमेटिक मिशन स्टार्ट करेंगे, ये सब लेवल पे भी हम जो है प्रयास करेंगे। तो ये जो डिफरेंसेस हैं डिफरेंसेस हैं इतना आसान नहीं है दूर करना, क्योंकि देखो अभी चलो अपॉर्चुनिटी के बेसिस में आप साथ आ गए, फ्यूचर में कैसे कब तक साथ रहोगे वो डिपेंड करता है दोनों के ऊपर, ये बहुत निर्भर भी करता है। लेकिन फिर भी एक प्रयास है जो कि चाइना के द्वारा ये किया जा रहा है। यहाँ पॉजिटिव नहीं सोचना कि भाई चाइना कोई बहुत अच्छा, उसको अपना प्रेजेंस उस रीजन में बढ़ाना है, क्योंकि उधर से अगर आप देखोगे तो इधर अफगानिस्तान में उसका प्रेजेंस है, इस पूरे वेस्ट एशिया में अगर उसको प्रेजेंस हो गया तो बहुत ह्यूज कनेक्टिविटी हो जाएगी। तो ऊपर यूक्रेन में बढ़िया उसकी रशिया की बनती है, फिर ऊपर रशिया है ही, तो पूरा का पूरा ये जो एक यूरेशियन यूनियन ये बनाना चाहते हैं इन ऑर्डर टू काउंटर, इस पर मेरा आर्टिकल भी हिंदू के अंदर है देखना, यूरेशियन यूनियन जो है, यूरेशियन यूनियन एक बनाना जा रहा है इंडो पैसिफिक रीजन का जो यूनियन है उसको काउंटर करने के लिए, इस डायरेक्शन में भी ये काम हो सकता है। तो साथ में अगर आपके बीच डिफरेंसेस हैं तो आप साथ में काम नहीं कर सकते। पावर ब्लॉक एशिया को बनाना है, एशिया उसमें फिर एशिया उसमें ईस्टर्न यूरोप और ये सब सेंट्रल एशिया ये हो, और उसमें एक मेजर पावर जो है वो चाइना हो, उस स्थिति में अगर है तो फिर वहाँ पे इसी डायरेक्शन में कार्य भी किया जा रहा है। तो यहाँ पे कई कंसर्न भी है। अब ईरान को भी एक प्रैक्टिकल जो है रोल प्ले करना पड़ेगा। कई प्रकार के चैलेंजेस जरूर से देखो एक चैलेंज तो सबसे जरूरी है, कॉम्प्रहेंसिव प्लान ऑफ एक्शन 2015 में आया था, joint comprehensive plan of action, जिसमें ईरान प्लस पांच जो आपके परमानेंट मेंबर हैं यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के और जर्मनी, इन्होंने एग्रीमेंट साइन किया था। और उसके तहत ये कहा था ईरान को कि आप जो है आप अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम को ट्रांसपेरेंट रखो। ईरान ने कहा ठीक है। फिर डोनाल्ड ट्रंप इससे वापस ले लिया, क्यों? क्योंकि सऊदी अरेबिया ने कहा यार इनको, सऊदी अरेबिया और इसराइल की चिंता हो गई, ईरान के इसकी वजह से काफ़ी अधिक इसके न्यूक्लियर प्रोग्राम को लेजिटिमेसी मिल रही है। तो ये लोग क्या कर रहे हैं, मतलब ये कहा गया कि ईरान बेसिकली जो न्यूक्लियर वेपन है वो बना रहा है और न्यूक्लियर फ्यूल को एनरिच कर रहा है, अस्सी परसेंट तक एनरिचमेंट, एट्टी फोर परसेंट तक एनरिचमेंट कर लिया है, और थोड़ा सा और करके तो वो वेपन बन जाएगा, वेपन न्यूक्लियर वेपन बना सकते हैं। तो इस चीज़ को देखना पड़ेगा कि क्या ईरान इन सारे लेवल पे अपने कंसर्न को ध्यान में रखते हो क्या ये अपने आप को रोकेगा, क्योंकि यूएसए लेड ऑलरेडी इन्होंने ये प्रयास किया है कि इन्होंने डिवीजन वाली चीज़ फॉलो की है। इन्होंने ईरान, क्योंकि ईरान यूएस की बनती नहीं है, तो सऊदी अरेबिया के साथ मिलके ईरान को सप्रेस करके और फिर अपने इंटरेस्ट को किया है। चाइना इसका अपोजिट कर रहा है, चाइना कह रहा है कि चलो दोनों को साथ लेने के प्रयास करते हैं। लेकिन यहाँ पे ये देखना जरूरी है कि ये जो चैलेंज है कि जहाँ पे ईरान न्यूक्लियर वेपन की स्थिति पैदा कर रहा है या बनाने का प्रयास करेगा, तो उस स्थिति में क्या अप्रोच जो है वो होना चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं, a case for a better electricity public hearing. अब इसमें देखो, इसमें इन्होंने इलेक्ट्रिसिटी पब्लिक, कई कंसर्न होते हैं इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड, तो जो पब्लिक हियरिंग है उसकी बात अगर की जा रही है तो ऑनलाइन हियरिंग है, तो पॉलिटी गवर्नेंस या ई गवर्नेंस में आप इसको यूज़ कर सकते हो। बहुत सारे ऐसे होते हैं, मतलब इलेक्ट्रिसिटी रिलेट से रिलेटेड कई प्रकार के कंसर्न होते हैं, तो आपके पास वो हियरिंग की सुविधा है। तो पेंडेमिक कोविड वन नाइन जो पेंडेमिक है उसके बाद से अगर देखा जाए तो इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर के अंदर भी ऑनलाइन हियरिंग का काफ़ी चला प्रयास आपका किया, क्योंकि अगर नॉर्मल हियरिंग होगी तो उसमें लॉजिस्टिक, ट्रांसपोर्ट, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, दूर से ट्रैवल करना, फिर मल्टीपल मीटिंग्स और बहुत सारी चीज़ें आपकी होती हैं। लेकिन ऑनलाइन हियरिंग क्या है, उसमें टेक्नोलॉजिकली आप एक आदमी एक जगह बैठ गया, दूसरी जगह बैठ गया, और वहाँ पे मान लो इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशंस हैं, उसको जो भी आपका ऑनलाइन हियरिंग है वो कर सकता है और इसमें पार्टिसिपेशन किया जा सकता है। ऑल्दो कैसे करना है, अभी मान लो सपोज करो जैसे ही कोई जजमेंट आ रहा है, बोल दिया मेरा नेट चला गया, क्या करोगे? अभी मान लो ऑनलाइन हियरिंग हो रही है और विटनेस भी सामने उसमें ऑनलाइन बैठा है, वो क्या नेट ही बंद कर दे या कुछ भी ऐसी स्थिति हो जाए, बोले हमें अगली डेट दो, ये ये स्थिति बन सकती है ना, आपके फेवर में आर्गुमेंट नहीं हो रहा, नेट ही बंद कर दिया, अब क्या वहाँ से कहोगे मेरा नेट ही नहीं चल रहा, लैपटॉप खराब हो गया, इंटरनेट की तार कट गई, क्या कर रहे, कोई नहीं कर सकता। ऑल्दो जिनको सही में जस्टिस की जरूरत है, मान लो इवन इलेक्ट्रिसिटी के एस्पेक्ट में देखा जाए तो गाइडलाइंस और ओरिएंटेशन सेशंस भी ऑर्गेनाइज किए गए महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश में कई सेंटर से जिसमें पार्टिसिपेशन इंक्रीज करके चीज़ आपकी की गई है। लाइव स्ट्रीमिंग फीचर्स डेवलप करना, आ, ये सब फोकस आपका किया गया। लेकिन इंप्रूवमेंट की काफ़ी ज़रूरत है, जो भी ऑनलाइन स्टेप आपका लिया जा रहा है, ऑनलाइन हियरिंग की तरफ प्रयास किया जा रहा है, उसमें काफ़ी इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है। ट्रेनिंग चाहे जो जजेस हैं या आप कह सकते हैं मान लो ईआरसी की ही बात करें, प्लस जो जस्टिस जिसको चाहिए उनको पता होना चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर जो रिक्वायर्ड है वो है, सारी चीज़ें। मान लो कोई डॉक्यूमेंट्स है तो डॉक्यूमेंट्स आप कैसे शो करते हो, वो टेक्नोलॉजी भी आज के समय में काफ़ी आ रही है, तो वो भी देखना है कि हम कैसे उसको यूज़ कर सकते हैं, इंटरनेट कनेक्शन है वो भी देखना है, ठीक है। तो ये है आ, ये प्रश्न कल का है, तो इसमें देखो केशव का आंसर है। पिछली बार मैंने केशव का आंसर इंक्लूड किया था, इनको कुछ चीज़ें बताई थी, इन्होंने इंप्रूव की हैं। आ, बस अगेन ये चीज़ क्या है कि देखो ये इसको यहाँ पे साइड में रख के और इधर इतना गैप मत करो और इसमें करो प्रॉपर, इसके बीच में स्पेसिंग करो, ठीक है, और बुलेट का इस्तेमाल करो, मतलब बुलेट मतलब गाड़ी नहीं, ये ऐसे, ठीक है, ये इसको ऐसे करके इस तरीके से इस्तेमाल करो, इनके बीच में हल्की सी स्पेसिंग करो। दूसरी चीज़ आप प्रयास करो, बहुत सारे सिंबल्स जैसे इन्होंने यूज़ किए हैं ना, सिंबल्स इतना नहीं कि प्लस माइनस, ये देखो इधर प्लस और ये सब यूज़, ऐसे नहीं, आप पूरे स्टेटमेंट लिखने का प्रयास करो, ठीक है, एरोज प्लस ये सब नहीं, पेपर देखते ही ऐसा कोई मैथमेटिकल फॉर्मूला टाइप आपका आंसर ना लगे, आपको प्रॉपरली जैसे लिखा जाता है आंसर वैसा आपको प्रयास करना है, ठीक है। अब ये देखो यहाँ पे प्लस और ये सब, ये सब प्लस माइनस और ये इतने सारे सिंबल्स यूज नहीं करने, ठीक है। तो प्रयास क्या करना है, पूरा जो एक स्टेटमेंट लिखा जाता है ना वो स्टेटमेंट लिख के आपको अपने आंसर को लिखना है, ठीक है। आप अपने answer Saurabh Pandey Unacademy telegram channel पे पोस्ट कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, इसका pdf भी वहीं से आपको मिलेगा। कल मैंने सारे माइंड मैप्स फर्स्ट मार्च से लेके, फर्स्ट मार्च से लेके th मार्च तक के माइंड मैप्स शेयर कर दिए हैं ग्रुप में, ठीक है। माइंड मैप्स बहुत अच्छे हैं, उसको आप जरूर से फॉलो करो और अपना आंसर भी पोस्ट करो, माइंड मैप भी आप डाउनलोड कर सकते हो, वो भी ध्यान में रखना है। Unacademy से जरूर से जुड़ो। देखो अभी कोर्स आने वाला है, मेरा भी एक कोर्स और आएगा, साइंस टेक का कोर्स आर चल ही रहा है, ठीक है। तो Unacademy की वेबसाइट पे जाओ, यूपीएससी सीएसई सेलेक्ट करो, कोड डालो SPLIV, ज्वाइन करो। अभी ट्वेंटी परसेंट का ऑफ भी है। तो ये जो अमाउंट आप देख रहे हो इसमें आप सारे एजुकेटर के सारे कोर्सेस एक्सेस कर सकते हो। मेरे courses polity, history, geography, economy, सारे कोर्सेस एक्सेस कर सकते हो। इसके अलावा देखो सोलह मार्च से आपका ये बैच कोर्स भी शुरू है, इसको भी एक्सेस आप कर सकते हो। तो जब Unacademy से आप जुड़ते हो तो आप सारे एजुकेटर के सारे कोर्सेस एक्सेस कर सकते हो। ऐसा नहीं कि सिर्फ आप एक एजुकेटर के ही कोर्सेस एक्सेस कर सकते हो, सारे एजुकेटर के सारे कोर्सेस आप एक्सेस आप कर सकते हो, ये आप ध्यान रखें। ऑफलाइन बैच की बात करें तो यहाँ पे उसका भी आपका थर्ड अप्रैल से नया बैच शुरू हो रहा है, आप जाके उसको भी अटेंड करें, पाँच बजे क्लास रहेगी। तो अगर कोड पूछे कोड यूज़ कर या आप SPLIV का यूज़ करके ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो Unacademy के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं, वो आप लोग फॉलो करिए। क्वेश्चन मैंने आपको स्टार्टिंग में दिया था, प्रीलिम्स बूस्टर सीरीज सुबह सात बजे, जिसमें Indian Express, PIB, Down to Earth, जितने न्यूज़पेपर जहाँ से भी आपकी पॉसिबिलिटी है प्रश्न बनने के सारे कवर होते हैं, हैं। और प्रयास करो कि उनको आप लोग कवर करें। अगर अभी नहीं कवर करोगे लास्ट में फिर जाके फिर होता नहीं है। अगर आप डेली बेसिस में उसको सात आठ मिनट का होता शॉर्ट में अपनी प्रीलिम्स के रजिस्टर में नोट करते जाओगे, वो नोट्स, वो कंटेंट जो आपके होगा ना, आप किसी से भी कंपेयर कर लेना, कहीं से भी और किसी से भी कंपेयर कर लेना। एक महीना कंटेंट बनाओ, कंटेंट के नोट्स बनाओ और फिर कोई मैगजीन और उससे आप प्रीलिम्स का कंटेंट कंपेयर कर लेना जो सुबह सात बजे आता है। उसमें हिंदू का ऐड कर रहे हो साथ में, जैसे हम ये डिस्कस कर रहे हैं, और हिंदी माध्यम के बच्चों के लिए भी शाम को सात बजे स्टार्ट हो गया, तो वो भी आप लोग करो। मतलब जो हिंदी माध्यम के बच्चे, जो इंग्लिश में है वो सुबह सात बजे, हिंदी में शाम को सात बजे, और हिंदू का सेशन है ही बाइलिंगुअल में होता है, तो आप लोग उसको देखें। इतना अगर आप कर लो ना, आपको कुछ भी करने का जरूरत नहीं। फिर आप अपने स्टैटिक पे फोकस करो, दिन भर करंट अफेयर्स नहीं करना, ये ध्यान रखना है। ये प्रश्न मैंने आपको दिया था, आप Saurabh Pandey Unacademy telegram channel पे अपने आंसर पोस्ट कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। आई होप ये सेशन आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। Thank you everyone, thank you.